Hi everyone, welcome to my channel. आज की वीडियो मिर्च के प्लांट पर है। अगर आप किचन गार्डनिंग करते हैं तो आपने मिर्च के पौधे ज़रूर लगाए होंगे। तो मिर्च के पौधे लगाना वैसे तो बहुत आसान है, लेकिन आसान होने के साथ साथ सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम्स इसी पर आती हैं और इसमें से जो सबसे कॉमन प्रॉब्लम है वो है flower dropping की और लीफ कर्ल की। तो आज हम flower dropping के बारे में बात करेंगे कि मिर्च के पौधे पर फूल बनते हैं लेकिन झड़ जाते हैं, वो फ्रूट में कन्वर्ट नहीं होते हैं, तो क्या कारण हो सकते हैं जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आती है। आप इधर मेरे प्लांट देख लीजिए, छोटे-छोटे प्लांट हैं और इसमें देखिए जितने भी फ्लावर हैं वो सारे के सारे मिर्च में कन्वर्ट हो रहे हैं, बिल्कुल कोई भी फ्लावर नहीं झड़ रहा है। तो आज हम इसी बारे में बात करेंगे कि ये प्रॉब्लम क्यों आती है और इसके क्या सॉल्यूशन हो सकते हैं। तो सबसे पहले आप मेरे मिर्च के पौधे देख लीजिए। देखिए छोटे-छोटे गमलों में लगे हुए हैं, ये 10-10 इंच के गमलों में लगे हुए हैं, कोई बहुत ज़्यादा बड़े गमलों में मैंने नहीं लगाए हैं और प्लांट भी छोटे ही हैं, बहुत ज़्यादा बड़े नहीं हैं, लेकिन मिर्च बहुत ज़्यादा लग रही हैं। और ये पौधे मैंने अगस्त में लगाए थे। देख लीजिए ये वाला प्लांट जो मेरा लीफ कर्ल से बिल्कुल ख़राब हो गया था, लेकिन अब मैंने इसका थोड़ा बहुत ट्रीटमेंट किया है और अब ये देखिए जो नई ग्रोथ हो रही है वो बिल्कुल फ्रेश लीव्स निकल रही हैं इसकी, तो थोड़े दिनों में ठीक हो जाएगा ये। 30 जुलाई को मैंने छोटी-छोटी मिर्च की पौध नर्सरी से ला करके इन गमलों में लगाई थी और लगाने के एक महीने बाद से ही मिर्च में फ्रूटिंग होना शुरू हो जाती है और तब से लेकर के अभी तक इसमें थोड़ा-थोड़ा ब्रेक लेकर के फ्रूटिंग हो रही है। जब एक बार हैवी फ्रूटिंग हो जाती है उसके बाद कुछ दिनों के लिए पौधा ब्रेक लेता है और उसके बाद फिर से उसमें फ्लावरिंग एंड फ्रूटिंग होती है। तो अगर आपके मिर्च के पौधों पर फूल तो आते हैं लेकिन फल बनने से पहले ही वो झड़ जाते हैं, तो इसके कुछ कारण हो सकते हैं जो मुझे समझ में आते हैं। तो उसमें पहला है कि बीज सही ना होना, मतलब आपके मिर्च का जो प्लांट है जो आपने तैयार किया है उसका बीज ठीक नहीं है, इसलिए आपका मिर्च का पौधा हेल्दी नहीं है, उसमें ताकत ही नहीं है कि वो फूल को फल में कन्वर्ट कर सके। तो जब भी आप मिर्च का पौधा तैयार करें तो जो आप बीज लेकर के आएँ वो आप अच्छी क्वालिटी के हाइब्रिड सीड्स लेकर आएँ। हम कंटेनर गार्डनिंग करते हैं तो उसमें हाइब्रिड सीड्स ही बेस्ट होते हैं। अगर आप घर पर जो मिर्च होती है, जो लाल सूखी मिर्च होती है, उसके बीज निकाल कर भी हम प्लांट तैयार कर सकते हैं। और ऐसा नहीं है कि मिर्च नहीं लगती हैं, अच्छी मिर्च उसमें भी लगती हैं, मैंने भी लगाई हैं, लेकिन उसमें हम श्योर नहीं हैं कि हमको हंड्रेड परसेंट रिज़ल्ट्स मिलेंगे ही, क्योंकि कई बार होता है कि जो मिर्च हमारे घर पर है वो हो सकता है कि कई दिनों पुरानी हो, या हम जो मार्केट से मिर्च अगर सूखी लेकर के आते हैं तो वो पता नहीं कितने दिनों से पड़ी हो, पिछले साल की पड़ी हो, तो उसकी वजह से भी होता है कि कई बार जो सीड होता है वो उसका हेल्दी नहीं होता है।
कई बार ये भी हो सकता है कि हल्की फुल्की फंगस लगी हो बीजों पर, हमने ध्यान नहीं दिया और लगा दिए। इससे पौधे तो तैयार हो गए, क्योंकि हमने खाद वगैरह डाला है, मिट्टी अच्छी बनाई है तो पौधा तो हमारा बिल्कुल तैयार हो ही जाएगा। लेकिन अंदर से वो पौधा हेल्दी नहीं है, उसमें इतनी ताकत नहीं है कि वो फूल को फल में कन्वर्ट कर सके तो एक ये कारण हो सकता है। तो हमेशा अच्छे क्वालिटी के सीड्स लीजिए और अगर आप सीड्स लेकर के पौधे तैयार नहीं करना चाहते तो आप नर्सरी से पौधे लेकर के आइए, वो हमेशा अच्छे ही होते हैं, अच्छे बीजों से वो लोग तैयार करते हैं क्योंकि उनको बेचने होते हैं, किसान वगैरह उनसे लेते हैं। तो देखिए मैंने जो ये प्लांट तैयार किए हैं, ये भी मैंने नर्सरी से मैं पौध लेकर के आई थी, मैंने बीजों से नहीं लगाए हैं और देखिए छोटे-छोटे पौधों पर ही मिर्ची लगने लगी हैं। तो हाइब्रिड सीड्स का ये फ़ायदा होता है कि बहुत जल्दी फल आने लग जाते हैं और छोटे पौधों पर फल आने लगते हैं। तो हाइब्रिड सीड्स लीजिए, अच्छी क्वालिटी के सीड्स लीजिए। अब दूसरा कारण ये हो सकता है कि आपका प्लांट प्रॉपर धूप में ना रखा हो। मिर्च का प्लांट सन लविंग प्लांट है, इसे आप ऐसी जगह पर रखें जहाँ अच्छी तरह से धूप आती हो। मिनिमम पाँच घंटे की धूप तो पौधे को मिलनी ही चाहिए, तभी आपके जो मिर्ची के फूल हैं वो फल में कन्वर्ट होंगे। तो इस बात का हमेशा ध्यान दें कि मिर्च का पौधा आप अपने गार्डन में ऐसी जगह पर रखें जहाँ अच्छी तरह से धूप आती हो। और इसके बाद जो अगला कारण हो सकता है मिर्च ना बनने का, वो है जब पौधा आपका फ्लावरिंग स्टेज पर हो, जब उसमें फ्लावर्स आ रहे हों, उस समय आपको पौधे में लिमिटेड पानी देना है। बहुत ज़्यादा पानी अगर आप देते हैं तो भी जो फूल हैं वो फल में कन्वर्ट नहीं होंगे, उससे पहले ही वो झड़ जाएँगे। मतलब जब पौधे पर फ्लावरिंग हो रही हो तब आपको मौसम के हिसाब से मतलब इतना पानी देना है कि ऊपर की मिट्टी जब सूख जाए उसके बाद ही हम उसमें पानी डालेंगे। अगर पूरी गर्मी चल रही है, एकदम मार्च अप्रैल का महीना है और आपका प्लांट ऐसी जगह पर रखा है जहाँ सुबह से ही धूप आती हो, फिर तो आपको डेली पानी देना पड़ेगा। लेकिन अगर बहुत तेज़ धूप नहीं पड़ रही है और मौसम भी थोड़ा ठंडा है तो उस समय पर आप एक दो दिन का गैप कर सकते हैं। मिट्टी की ऊपर की जो लेयर है वो हल्की सूख जाए उसके बाद ही आप पानी देंगे। बिल्कुल नियम से सुबह शाम दोनों टाइम पानी नहीं डालना है। मिट्टी गीली है फिर भी हम पानी डाल रहे हैं और फ्लावरिंग है अगर पौधे पर तो बहुत अधिक संभावना बन जाती है कि उसके फूल झड़ जाएं, मिर्च में कन्वर्ट ना हो। तो इस बात का हमेशा ध्यान रखें, फ्लावरिंग स्टेज पर पानी बिल्कुल लिमिटेड अमाउंट में देना है। एक बार अच्छी तरह से पौधे को पानी दे दें ताकि पूरे गमले के नीचे तक की मिट्टी गीली हो जाए, नीचे से ड्रेनेज होल में से पानी ड्रेन आउट होने लगे। और उसके बाद एक दो दिन का गैप करें अगर बहुत ज़्यादा धूप में प्लांट नहीं रखा हुआ है और बहुत ज़्यादा गर्मी नहीं है तो। और उसके बाद जब मिट्टी हल्की सी ऊपर की सूखने लगे उसके बाद ही हम उसमें नेक्स्ट पानी डालेंगे।
मेरे पौधे सेकंड फ्लोर की खुली टेरेस पर रखे हुए हैं, जहाँ बिल्कुल तेज़ सीधी धूप सुबह से लेकर शाम तक आती है। तो अभी तो मैं एक आध दिन का गैप कर देती हूँ बीच में, क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी नहीं है। अभी तेज़ गर्मी जब पड़ेगी तो मैं सभी पौधों में सुबह शाम पानी डालूँगी, लेकिन मिर्च के पौधों में मैं एक ही टाइम पानी डालती हूँ। या तो मैं सुबह पानी डालूँगी या फिर मैं शाम को पानी डालूँगी। और एक और कारण हो सकता है फूल झड़ने का। कई लोगों की आदत होती है पौधों को हमेशा नहला नहला कर पानी देने की, और गर्मियों में नहला कर देना भी चाहिए जिससे थोड़ी ठंडक बनी रहती है। लेकिन सब्जियों के पौधों पर हमें थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए, और सिर्फ मिर्च के ही नहीं सारे पौधों पर जब फ्लावरिंग हो रही हो उस समय पर हमें पौधे को नहलाकर पानी नहीं देना है। इससे उसके जो पॉलन ग्रेन्स होते हैं वो धुल जाते हैं और उसकी वजह से भी फूल झड़ जाते हैं। तो फ्लावरिंग स्टेज पर पौधों को नहलाकर पानी ना दें, सिर्फ उसकी मिट्टी में पानी डालें। और इसके अलावा आपको हमेशा ध्यान रखना है कि मिर्च का पौधा आपका हेल्दी बना रहना चाहिए, क्योंकि लगभग एक साल तक ये मिर्च देता रहता है, उससे ज़्यादा भी चल जाता है, लेकिन एक साल तक इसमें अच्छी मिर्चें लगती हैं। उसके बाद मैं नए प्लांट लगा लेती हूँ। तो हर महीने आपको इसमें कोई ना कोई खाद ज़रूर डालनी है। जो भी आप डालते हों, गोबर की खाद डालते हों या आप वर्मी कॉम्पोस्ट डालते हों या फिर कोई आप लिक्विड खाद बना करके डालते हैं, जो भी आप डालें, लेकिन आप महीने में एक बार ज़रूर डालें और हो सके तो आप बदल बदल कर खाद डालने की कोशिश करें, इससे आपका पौधा हेल्दी बना रहेगा। और मेन कारण तो पौधे का हेल्दी बने रहना ही है। अगर पौधा आपका हेल्दी है तो मिर्च आपकी ज़रूर बनेंगी, ऐसा हो ही नहीं सकता कि फूल आपके झड़ जाएं। तो जितने कारण मुझे समझ में आते थे वो मैंने आपको बता दिए। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी और आप अभी भी मिर्च लगा सकते हैं। मैंने भी अभी अचार वाली मिर्च के सीड्स डाले हैं और शिमला मिर्च के सीड्स डाले हैं। तो आप भी अपने गार्डन में मिर्च ज़रूर लगाइए और अगर वीडियो पसंद आती है, यूज़फुल लगती है तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.